मेरी एक सब्सक्राइबर का इस तरीके के कमेंट्स आ रहे थे, वो फर्स्ट टाइम मॉम बनने वाली हैं कि माँ के पेट के अंदर बच्चे को कब चोट लग जाती है, हमारी कौन सी एक्टिविटियों के कारण उसे चोट लगती है, उसे दर्द होता है और वो घबरा जाता है, ये कौन कौन से हमारी एक्टिविटी होती है। क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि बच्चे को कहीं से भी चोट लगे, जिस कारण हमें वो कौन कौन से काम है करने हैं और कौन कौन से काम नहीं करने हैं। उनका इस तरह का डाउट था कि क्या अगर बैठ के झाड़ू पोछा लगाने से या फिर सीढ़ियाँ चढ़ने से या झुक के कोई सामान उठाने से, चाहे वो सामान हल्का ही क्यों नहीं हो, या फिर जब वो आ, सोती हैं रात में तो सोते टाइम भी अगर वो करवट में सो रही हैं तो बच्चा जो है वो पेट के उसी साइड में आ जा रहा है, तो क्या वहाँ पे वैसे सोने से भी उसे वहाँ पे चोट लगती है, तकलीफ़ होती है। इन सारी चीज़ों के बारे में मैं जानकारी इस वीडियो में दूंगी। आपके मन में जो भी डाउट है इस तरह की चीज़ें की बच्चे को किस केस में चोट लगती है और किस केस में चोट नहीं लगती है, जो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, उन सारी चीज़ों को लेकर, तो आपका जो डाउट है वो इस वीडियो में क्लियर किया जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तब जाकर आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। एक बार आप वीडियो देख लेंगी तो वो सारी गलतियां नहीं करेंगी जिससे आपके बच्चे को चोट लगने की समस्या होती है। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करें। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। पहली बार आए चैनल पे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ पे हम बात करें और मोस्टली उन लेडीज़ की बात करें जिनकी प्रेगनेंसी का तीसरा महीना से ऊपर जा रहा है, क्योंकि तीन महीने के पहले जो होते हैं एमनियोटिक फ्लूइड में जो बच्चे होते हैं उनका वज़न बहुत ज़्यादा कम होता है, जिस कारण वो एवरी साइड फ्लूइड में तैरते रहते हैं, स्विमिंग करते हैं बच्चे कई बार, ये चीज़ें कही जाती है। तो इस केस में उन्हें कोई भी चोट नहीं लगता है। लेकिन चोट की, दर्द की ये समस्या तब स्टार्ट होती है जब तीन महीने बाद बच्चे का बॉडी स्ट्रक्चर बन जाता है और बच्चा का वज़न बढ़ रहा है, डेवलपमेंट हो रही है, पेट का आकार आपका निकलना स्टार्ट हो रहा है चौथे पाँचवें महीने से, तब आती है बच्चे को प्रॉब्लम। अब ये जो क्वेश्चन था कि झाड़ू पोछा लगाने से क्या ऐसा प्रॉब्लम होता है बच्चे को, बिल्कुल भी नहीं होता है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप झाड़ू पोछा लगाने में कंफर्टेबल हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो आप लगाइए, लेकिन अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं, आपको बहुत तरह के दिक्कत होने लग रहे हैं, दर्द होने लग रहा है, कुछ घबराहट होने लगती है, या फिर ऐसा लगता है जैसे चक्कर खाकर गिर जाएंगी, इस केस में मत लगाइए। जैसे कि मैंने भी नहीं लगाया था, मुझे भी लगता था कि मैं चक्कर खा के गिर जाऊंगी, तो इस केस में भी आप नहीं लगा सकती हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं। सीढ़ियाँ चढ़ने से क्या होता है, सीढ़ियाँ चढ़ने से वो आपकी एक्टिविटी हो जाती है और वो एक अच्छी एक्टिविटी मानी जाती है, तो इसमें भी घबराने की ज़रूरत नहीं। लेकिन सीढ़ियाँ कैसे चढ़नी है, रेलिंग को पकड़कर धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़नी है। आपको वैसे सीढ़ियाँ नहीं चढ़नी है जैसे आप प्रेगनेंसी के पहले दौड़ के चढ़ते थे या फिर बहुत जल्दी जल्दी चढ़ते थे, वैसे नहीं, आराम से। अब धीरे धीरे ही सारी चीज़ों को कैरी करना होता है। अब यहाँ पे ये बात किया जाए कि क्या झुकने से ऐसा केस होता है, बच्चे को चोट लगती है? झुकने से भी बच्चे को चोट नहीं लगती, इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है।
और झुकने की बजाय आप कोशिश कीजिए, अगर कोई सामान नीचे गिर गया है वो आपको उठाना है तो आप सीधे खड़ी हैं ना, तो घुटने के बल से आप बैठ जाइए, उखड़ू बैठ के उस सामान को उठा के फिर खड़े हो जाइए। प्रेगनेंसी में ये पोजीशन सबसे बेस्ट माना जाता है नीचे से कोई सामान उठाने का। झुकना कहीं से भी सॉल्यूशन नहीं है। अगर आप झुकती हैं उस केस में आप गिर जाती हैं तो बच्चे को चोट लग जाती है। और एक बार जब माँ के पेट के अंदर बच्चा होता है उस उसे चोट लग जाती है किसी कारण से, या फिर आप सीढ़ियाँ चढ़ रही है वहाँ से गिर गई, पेट के भर गिरी हैं या पीठ के भर गिरी हैं, किसी भी तरह से अगर आप गिरी हैं, आपको जब चोट लगती है उसी केस में बच्चे को चोट लगती है। कहने का मतलब ओवरऑल सिर्फ ऐसा कंडीशन कभी नहीं होगा आपकी एक्टिविटियों के कारण कि सिर्फ बच्चे को चोट लगे और आपको महसूस नहीं हो। तो जो चोट आपको महसूस होगी वही चोट बच्चे को महसूस होती है। तो कहने का मतलब है कि आई थिंक मैंने आपके डाउट को यहाँ पे क्लियर किया, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। डेली एक्टिविटी में आप जो जो करना चाहती हैं आप कीजिए, बस आप ये नोटिस कीजिए आपको कहीं से चोट नहीं लगे, और कोशिश कीजिए हाथ पैर उंगलियाँ कहीं से भी कुछ सब्जियाँ या फ्रूट्स काटते टाइम नहीं कटे, क्योंकि मैंने बताया कि आपको चोट लगती है तो बच्चे को भी लग सकती है। इस केस में खुद का ख्याल बहुत अच्छे तरीके से रखें और कोशिश करें कहीं से भी आप गिरे नहीं, कहीं से भी कुछ कट वगैरह नहीं हो आपको। Thanks for watching. फिर भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे कमेंट्स कर दीजिए, मैं नेक्स्ट टाइम आपके कमेंट को ज़रूर पिक करूँगी। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।